तो 1962 में जो यह रस्तनिक पर्टिकेशन आए यह बढ़ते चले बढ़ते चले और यह हमारा होता क्या है कि हमने एक बोरी अगर 45 किलों की लाए हमड़ी एपी की तो यह 20 लगेगा 80 पर 30 जमीन फिक्स हो जागा फिक्स का मतलब है न तो जमीन को मिलेगा न यह पोज़े को मिलागा ऐसा कैसे और यह क्यों रहा है कि 20 मिल रहा है पहले तो बाबाजी कहेंगे हम तो पांची किलो डीपी डालते थे और मज़ा आता था उस समय में जमीन का क्रारवन यानि कि मित्टी के दो कड़ों के बीच मे जो जीवन देने वाली प्रणाली है जो जीवन को पैदा करती है जैसे माता का पेट वो जमीन में क्या है वो है कारवन कारवन कैसे बनता है जब हमारे चलने फिरने वाले या दुनिया में जितनी जिस चीज ने भी जन्म लिया है जब उसकी मृत्ति होती है उसके सरीर का ज जमीन के अंदर करता है वो फंगस और बैक्टीरिया करते हैं उन फंगस और बैक्टीरिया के बोडी से निकले हुए लस लसे और द्रव तरल पदार्त को जब यह मिलता है तो यह कारवन के रूप में बदलता है यह हजारों कुंटल से केबल कुछ किलो बनता है और यह प्रिक है तो यह कम भी दिरे दिरे हुआ आप डालते का उपजबरती गिए यह लास्ट में यह हुआ पंजाब से ट्रेंज आने लगी एंसर इसपेसल यह बल कैंसर पेसेंट उस ट्रेंट में टोटल है तो कि जब यह अस्य परसेंट अमारे पढ़ा है निकलने रहे तो यह कुस्त तो टौलेट के थू बाहर निकाल दे लेटिन के थू ओप्रसन कर नहीं सकते आथ पुरी छी गई अब क्या करें बच्चा मरने की स्थिति मेहबू जो बच्च वह 18 साल के हमने वो खाना सिकाया था हम लोगों ने क्या किया इसके उपर ध्यान दिया कि आज अब जो हो गया देखो उसे रोने से तो कोई फाइदा है नहीं उससे सीखने की जुरत है जो हम पिछले जीवन में कर चुके गलतियां उनसे सीखने क्या वशक्ता है तो यह 80% क्यों हुआ कैसे हुआ यह कई वीडियो में मैंने बता दिया अभी आपके खेत में इतना डियेपी पड़ा हुआ है कि अगर उसको निकाल लिया जाए तो वापस से खेत के उपर कम चकम छाइंच मोटी एक परत बिछले की डियेपी यह रसा निखादी इतना हमारे खेतों में पड़ा है मगर वो जमीन को नहीं मिल रहा है क्यों क्यों क अगर नहीं होते तो बिमार उमर होके टेंसर में निकल गए होते हैं तो जमीन के साथ हमने क्या करना है हमारी जमीन में करण को सबसे ज़्यादा बढ़ाने का जो काम है वह एक तो आप गन्ने की पत्ति में फूको मल्चार आ गए नहीं तो नगीन नहीं मिलता तो फिर दिवाले भी दे रहे हैं आपके गन्ने की पत्ती को गन्ने के खेत में ही खतम करो ठीक है उसके अलावा आपके घरों में रोज चावल बनते हैं चावल का मान एक बाल्टी में घट्टा करना शुरू कर दो घर में जितना भी खाना वैस्टिज बच रहा है उसको एक दंगरों के लिए यूज करते हैं लोग वो खेती के लिए सबसाथ दिजबर से चीज़े देखो इसके अंदर रोज सरसोई खल में आयरन है केल्सियम है मैगनीसियम है इसके अंदर इतने तत्व हैं इतने तो कहीं है भी नहीं वजार में लेकिन किसान के दिमाग को बांद ने कमपणियों ने क्या जैना के मेरे पाकेट में सब कूझ और तेरी सर्चों की खल में इसमें कुछ नहीं कौछ नहीं मुकार है जबकि अगर आपने 5 किलो सर्चों की खल कम से कम बता रहा हुं 10 किलो प्लते यसे तुरंत रात को गोल दो और अगले दिन सुबह जैसे आप ट्रेक्टर पिलान तो बनता ही है कि हमें परसोपानी देना उस दिन अपने ड्रम को ले जाके हुआ चला दो अगर आप भाईया जी की बात आ गई मेरे ध्यान कि भाईया हम जो आप बताते हो तोड़ा कटीन है हमारे गाव में ड्रम कहां ख कर सकते हैं इसका एक तरीका और है आप अपने खेत में खेत की मिट्टी ले लो या घर में सड़ा हुआ गोबर के खाल दे लो दो बोरी चार बोरी उसके अंदर ये 20 किलो कच्छा गोबर इसको हलका पानी डालके थोड़ा वैसे बना लो लसला थोड़ा खीड जैसा भी खर कि गुड़ को पानी में घोल लो और इस सब को गोबर के खादवें अम अट्टी पे छड़क लो और फावड़ा से मिला लो डीएपी की तरियो बोरी में भरकर ले जाओ पानी देने के पहले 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 खेतना फेग दो फिर पानी देदो गन्य में इस पेसली जब आप जुताई होती है गन्य में तो खुदाई चलेंगे दढ़ा दढ़ा तो यह डालते रहो खुदाई करते रहो डालते रहो खुदाए करते देखना यह उत्पादन इतना बढ़ा देगा आपका तो सर्सों के खल गुड और यह आपकी मैदा कि इसमें मैदा भी डाल सकते हैं आप दो कि यह भोजन है बैक्टीरिया का जो जमीन में हमाने हमारे गलतियों से दूर चले गए या कम हो गए जब मीत्र जीवानों बढ़ेंगे तो यह आपके रासानिक खादे खेत में पड़ी हुई हैं यह इनको घोल घोल के देना सुरू क करते हैं तो अगले तेहरे साल का कम से कम हमारे यहां पर रसानिक खाद पड़ा हुआ है खेतों में दुपरान पर जाने की जुरूत नहीं है अब एकदम से किसी को यह कहें कि भया दारू छोड़ दे पंड़जी बंजा या मॉल भी बंजा तो पॉसिबल नहीं हम कैसे धीर सबसे घरे लोगों को मॉड़ें तो आप जो रसनी खेती कर रहे हो करते रहो तोड़ा सा तरीका जंद रहर दो अगयाओ लगत सबसेары i आप एसनास्ते कित्य दिन जुम्गा जी पे और हर बार मुझे यूए नास्ता खाना खिला रहा हूं जहां जा रहा हूं यही मिल रहे हैं तो खेट को यह नहीं चाहिए कि डिया पी की बोरी लाए और फेकर पीछे से बोधिया धान या बोधि मुंजी यह वो कर दिया ना उस प्रणास कुंटल गोबर की सड़ी विखाब बड़े अराम दमिल सकती है कोई बड़ा काम नहीं है मिलना जगह जगह को सालय मनिया नहीं तो अवारा गाय पकड़ो पूरा वाले मिलके आप लोग अगर अपने घर से सारे के सारे कावाली एक का कुंटल भूज भी दें और स करने सरकारी जमीन में च्छुटी जोसाला भी बना लें किसान है इतना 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 को पर हम आपस में लें बाट लेंगे तो कहीं को लड़ा जगना नहीं है तो हर्त के बिना आप आगे खिती नहीं कर सकते अब समय आ आ गया जमीनियों कोई कम पूले गाहों को एक साथ गा कर रहा है दुकान वाला जिसना कभी खेती नहीं करी बीसी करने के बाद वो दुकान को दवाई लेकर बैठ गया मैं 80 साल ते खेती कर रहा हूं मैं उससे पूछने जा रहा हूं कि मेरे पत्ते में क्या होगा है जानम अजी की बात मुझे सलाव वो दे रहा है जो खेती नहीं क आप तो बैठे में बता रहां आप उससे बुद्धा रहां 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 तो तो चौक परिकर हैने वाला सब्सक्राइस को दिवार अब भाते तो नंडे गर से चमन के घर में फोद चमन के घर से दरबूलिक भांट तो यह हमारे हमारी बहुत बढ़ी कर दो दूसरा मिट्टी की जांच कर वो मिट्टी की जांच केंद राज काल हर जगे किर्शिविग्यान के दुरह में उपलब दें सो दोसर रुपय में मिट्टी की जांच हो जाती है कुछ प्रावेट लैब भी कर रही है वहां से बिकर वास लेकिन मिट्टी की जांच कर वह सरकारी बढ़ी है अज इसा जमाने चले में लड़ गये वह दिन आज में डर्ताय करवल करने से और उसको बोलो सरकारी वालोगो कि कि इसकी जाच पेरे साथ साथ दिल्ली और बेजिए अगर अंतर आ गया तो जबाब भाईया लिखित में देना पड़ागा देखना वो तुम्हारी जाच एक नमबर करागा देगा चाहिए अपना हक मांगना सीखो समझ मैं तो मिट्टी की जाच क्या करेगी मिट्टी की हो जागी फिर यह रहा पर आजएगी अपनी और हमारा जहां खर्चा कम हो तो आंदनी कम नहीं हो रही आज की तारीक में अंदनी कम थोड़े यह अकर साथ कुंटल करने को तीन सो पेचता से गुणा कर दो और इसमें खर्चा जो आज कर रहे हैं उसको तीस पर्षंट पर तो बच्चत होगी वैसाब तो हम वो बजार की कोश्ट तो कम कर नहीं सकते हम अपनी अपनी जागरुकता से अपनी कम कर सकते हैं तो पाट्राली गोबर की खाद और इसमें जो है तीस किलो चुनना बीना बुजा चूना लेकर आओ दुकान पर से उसको घर पर लाओ या तो रात को उसमें रख दो या उसको थोड़ा सा छिड़क दो मैंने बारत साल खेती से प्रक्टिकली कर रहा हूं और पांच साल तो बिजय पूरे बारत में गुमते-गुमते हो गए गाउं गाउं ज इसको बुजा लिया सुबत ते कि सुबत तक दो गंडें धुल बन जाए इसकी इसको गोबर के खाट में डाल तो दो बोरी में हमेट्टी में मिला दो फावड़ से बस भल्लो बोरी में हो गया काम हुए हूं और इसमें 30 किलो से 50 किलो अपनी सामारते के नुसार सरसो की खल इसके साथ में आपने जो हैं अगर गेर हो मिल जाए दुकान पर गिनकी इनितों आपके पादर तलाव है तलाव की कम सकम नहीं तो घटे तारओ ए य Iraq साल में किति बार तोक तो काफिए तीन-चार तनारे हुए यह मिडिर निए----- प्रग्रतिक हो गई अब वो मिठ्टी सबसे बढ़िया जीमंत मिठ्टी ने तो देख लो हाई वे में क्या खेती हो रही और हाई वे के इधर क्या खेती हो रही पेड़ों के बीच में एकदम पोदे टंग तर्ण चलें को जा रहा हुआ अधिया पिखा देना है और वही है व कि अपने भ्रत के जुताई कर दि पलेवा कर दिया पलेवा करने के बाद आपको एक आती है नवरतन इसके बारे में सुना किसे ने इनको पता को उन्हें वीडियो देख गी हो अगा है आज यह कि दी कंपनी की खाद नहीं है आपको लग रहो है कंपनी आगी बीच में नव प्रिकार की ऐसी चीजें जो हमारे यहां असानी सो प्लब्द हों जैसे सरसों चना मटर गेहूं बर्सीन बाजरा तिल सूरज मुखी सनी नहींचा कितनी होगी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस इलो दस हो गई नो की बजाए अब इनमें जो महंगी हो वो कम कर लो जो सस्ती है वो बढ़ा लो कुल मिला कि यह होना कितना चाहिए यह होना चाहिए बारह से पंद्रे के जी एक एकड़ के लिए किसे विग्ञान केंद्र के डाक्टर है केके सिंग यहां बिजन और में जौनपुर के रहने वाले हैं हम लोग जब गाओं गाओं जाकर के लोगों को जागरू कर रहे तो उस दोरान हमारी इसका चर्चा हुए और मैंने अपने खेतने इसको किया तो मुझे था वादभू चारीस दिन के बीच में कर सकते हो अब बढ़िया यह रहेगा कि चालिस दिन पर करतो आप इसको चालिस पहले जुताय करतो आप यकीन मानों आपने वह कर दिया आपको उत्पादन इतना शांदार आएगा कि यह बाकी लोग प्रशान होगा है क्यों क्या कर रहा है हम तो इतने बड़ी बड़ी सिस्टी ला रहा है हमारा रिजल्ट ने आ तेरा कैसा आगया लेकिन किसान को सबर नहीं है उसे एक के साथ एक तुरंट फचल बोनी एक्ट सब्सक्राइब से ब्लैक कलर गभी यह बोड़ दीख रहा है तो यह आपको यह आपने करना है ठीक है यह मैं आपको लिखके भी देदूंगा और यह वीडियो भी आएगी आप इसको बार बार दस बार देख लेना चाहें तो यह खेत के तैयारी हो गई अगर आपने इस त अगर तो मुस्किल नहीं था तो आप इतना तो लोग है अपको ड्रम बाला काम खत्म करते हैं अगर मजबूरी है तो बैदे को हमें विकल्प ढूनना पढ़ेंगे किसान को ग्यान देना बहुत आसान उसको को मुस्किल है कभी भी आप लोगों को कोई समस्या होती है दिक् आप लोग मेरे किसान मैं आप लोग को के साथ पकड़के खड़ा हूं आप मुझे एक साल में एक जार बार फोन करो मैं आपको फिरी में बताँ हूं एक रुपया जीवन भर मेरा कोई चार्ज नहीं नामा कोई प्रोड़क्ट बेस काम करता एक दो चीजी है मेरे बास वो हम यह चीज नहीं कर पाने कि आप क्या करूं तो भाईया फिर तू यह कर ले लेकिन पहले यह करो किसी से भविश्य है कि यह डबे हमें ज्यादा दिन नहीं चलाएंगे लोग जादू की पुडिया दे रहे हैं आके यह डाल तो डेड़ विगे में एक बिगे में इतने जान पूज के आने वाली पीडियों को परवाद मत करो बच्चा पैदा करना है बहुत खूस हो रहे हम यह रोटी ने मिलनी तो पैदा क्यों कर रहो तो यह तो यह तो ओगई आपके घेत के तज्यारी उसके बाद आभी जो आप रसने निखा देते हो जैसे यूरिया है डि अब यह आज के बाद फिक्स ना हो तो क्या करें अगर यह सबसे बढ़िया चीज है तो अब आज जो भी आप खिती कर रहे हो आज के दौर में जितना भी डिएपी यूरिया पटा डालो मेरे को नहीं पता कितना डाल रहे हैं आज उसको 50% कर देना मतलब मैं आज के बाद 50 आज परसेंटी डालूंगा यह नंबर लिखता हूं अपना जिसको चाहिए को ले लेना है से यह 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 दो नंबर है मेरे ठीक है पचास परसेंट कर देना अज पचास परसेंट करें कैसे और दें कैसे आप जब भी खेत की तजिए रिकरें उसमें एक चीछ चुटब गई पांच कुंटल जिप्सम बड़े अराम दो ब्लोग में जाएगा आपको आप जब लोग में जाएंगे थक्या उताओ तो उसको बहुत सब्सक्राइब पाउस कुर्टल जिफ्सम आपने कम से कम खेट में डालना ही है मतलब डालना ही है अनिवार्य है कहीं से भी लाव ढूंड़ गेशचत प्लोग में मिलें गांने मिलता है फिर मुझे बताओ मैं चलूंगा तो मैं तो मारे साथ रिक्ष्ट करने इतनी व जिलों को पता नहीं हमारे जिल्ले के अधिकारी वाट्ट आप लोग उन तक पहुंसते री पीछे-पीछे ग्यान पेल देते हो बैठके हम गये था मिला ना अगर वो नहीं सुन रहा है तो ऊपर वाले अधिकार इस जागवाद प्रू एक्दम सुनेंगे अगर किसी को भी को सब्सक्राइब में एस जी ओ मनोज रावच जी जो सातो ब्लोग देखते हैं पुरे जिले के सातो तहसील अप उनको जाके बताओ कि जी हम ऐसे ऐसे किसान साब हमें नहीं मिल रहा है देखो कैसे उप्लब होता है और है यह चीज़े ब्लोग की भी गलती नहीं सरकार मंगा तो पांच कुल्टर जिप्सम डालना है ठीक है बड़ी बात नहीं है काईदे में एक ट्रक आना चाहिए अब लोगों को लगे अब देखो नहीं से आपको उत्वादम नहीं हो रहा है बोल बोल गए एक रुपए में तो रोटी मिलने अब भी मिलनी नहीं बताना का तो भी मिल जागी इसे आप लोगों का फाइदा आपका भविश्य से बचेगा तो पांच कुल्टर जिप्सम जरूर डालो जिप्सम क्या करेगा आज तक जो खराब हो गई हो गई अब नहीं खराब होने देगा आगे को समझ गए बात अप तक इतने कुट्टे विल्ली घर माने सब्सक्राइब करते हैं एक ऐसे इंवार्मेंट बनता है जो जैसे हम लोग बैठें आज एक माहूल बना करके तो माहूल बनाना है हमने जमीन में तो जिप्सम जुरूर लेना है यह खेत की तैयारी होगी अब जो भी आप रसानी खाद ला रहे हो जैसे यूरिया लाते हो तो यूरिया को डारेक्ट में डालो देखो कोई भी खाद डारेक्ट देने के लिए खेत में नहीं बना हम खाद को सणाना बंद करते हो वो गड़बर है फंगस आती है उससे सारी बिमारी वहीं से आ रही हाद को जमीन के ऊपर डेरी बनाओ जो गोबर की खाद आप जमीन के ऊपर डालते हो इसकी उचाई देड़ फिट से ज्यादा नहीं होना चाहिए और इसकी लंबाई पचास फिट से ज्यादा नहीं होना चाहिए लेड़ से दो फिट ऊची धेरी पचास फिट लंबी अपनी जमीनों में एक विसा दो विसा या तीन विसा जमीन जबर दस्ती सरकारी परती जमीन में कूडी मत डालो कोई कंच की बोतल भीग जागा कोई प्लास्टिक भीग जागा अ एक साल इसकोने पर एक साल उसकोने पर ऐसे उसकोने की पैदावार देखना परकले साल अपनी कूडी अपने खेट पर डालो और इसको कूडी को जाब की बनने में लगबग 9-12 महीने लगते हैं खेट पे अगर आपने डेड़ फिट उची इसकी उचाही रखी और फावड पुराल गर्ने की पत्ती जाड़ों में कुछ भी मतलब मिला के मसाला रखना आमने डख रखने के लिए कुछ भी नहीं मिलता तो हरे रंग की पत्ती आतीच है पर चोड़ी एक वार खरीद लो इस पर उड़ा दो पूरे पर जबर पर चतर उड़ा दें देखी वो हरा वाल की चीज़ को रतल बता दो अपना डिबा पेचो इसको उल्लू बनाओ निकल लो आपने इस तरी किसे अगर वो परिखात प्रिजब कर दी कोई भी एक आदमी एक थोड़े चेत्र में करके देख लाना एक छबला को तो प्रिजब करी सबो डेड़ फूट उच्छा दो जैस लो दो किलो चुन्ना डाल लो बिना बुझा जितने वी अवाल बवाल तुम्हारे मन में खुरा पाता रही सब डालो उसके अंदर है और इसको छिड़क दो उसके उपर मैं ठटाओ छिड़क दो फेड़सर नेट डालो फंद्र फंद्र दिन में दो तीन वार प्रिजब कर अब मेरे खेट पर आना प्रेटी चाले ट्राली गोबर एक पड़ी और मैं आपके एक हाथ में रखूंगा बर्मी कंपोस्ट चार्थ रोपय कर जो मिलता है एक रात में मेरी खाथ दूँगा दोन्नों मैं अंतर बता देना मुझे कि कौन सा बर्मी कंपोस्ट पहचानी नि अब जो भी आप रसानी खाथ लेके आ रहे हो इस रसानी खाथ देने दो होता क्या है यह डीएपी का दाना है जब आपने डीएपी या कोई भी चीज़ रसानी खाथ खेत में खेत में डानने के लिए डारेक्ट नहीं बना कुछ है बाटर सोलेवल जो बन रहे हैं लेकिन वह भी गड़वड़ हैं उनके अंदर भी कुछ अशुद्या हैं तो यह जब आपकी निकलेंगे गैसे और नीचे दे निकलता तेजाब कई प्रिकार के ऐसे डेलीज होते हैं इसको आपके मित्र जिवानों पसंद नहीं करते हैं तो हम क्या करें अगर वह अंगारी रखनी आग सेखने के लिए तो धुआ बाहर निकाल लो अंगारी अंगारी लाला लाला हो आग सेखने के लिए हमारे लिए आग जला के ला रहे हैं कि धुआ तो गपड़ हो गया हम तो मर्जन के दम गुड़ जागा तो खाद आप जो डाल रहे हो उसका नुकसान यह हुगा कि आपकी जो ऊपर गैसे निकली उना पर्यावरान खराब गिया पोद्वगी पत्ती कि उसको सोख रही वह भी फिर डीने में अंदर जा रहा है पोदेगे और इन से तेजाब से हमारे जमीन के नीचे के मिते जमानों डिश्टाब हो नहीं तो अगर आप रजगुले खाएंगे या खाना खा रहे और यहां धुआ हो जा तो खाना छोड़ोगे कि नहीं गयाता है असी छोड़ीया अब जो खाना वचक हों गाट टाता यहां गार तो क्या करना है माहोल तो बनाना एक परों याकी मर्य ऐसा करता है कि नहीं नेक्ता है यह tracked स рок कधे का श्रुमार над अगर अगर मातम धुन बजाने लोगो कि राम नाम सथ्य है राम नाम सच्छ्छ्रा ए हिंदी में पड़ों कितना सुन्दा लगता है राम का नाम नहीं है माहोल तो जिवानों को रहने के लिए महोल महाल कैसे बने का महोल ऐसे बनेगा ने का महोल जो बनेगा प्सक्राइब कप दो इसको विरामगम नहीं यह वहाओ पडिजमेट की अब स्कॉश कर दो कर दो कर दो कर दो